जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV INDIA. और आज बात वो खबर जिसके आपको राजस्थानी होने पर गर्व महसूस होने वाला है। राजस्थान का इतिहास हमेशा से शौर्यपूर्ण और गौरवान्वित
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
करने वाला रहा है, चाहे यहाँ के वीर राजपूत राजा हो या फिर वीर चतरानियां या फिर हो उनकी आलीशान और भव्य रियासतें। ऐसी ही एक रियासत है गुलाबी शहर यानी कि पिंक सिटी जयपुर। अब इसी गुलाबी शहर के गौरवमयी इतिहास में एक नया अध्याय जुड़ने वाला है। यूनेस्को की ओर से जयपुर को वर्ल्ड हेरिटेज के प्रमाण पत्र से नवाजा गया है और इसका गवाह बना है गुलाबी शहर का रामनिवास बाग स्थित अल्बर्ट हॉल, जहां यूनेस्को director of general Audrey Azoulay ने वर्ल्ड हेरिटेज का प्रमाण पत्र सौंपा है। देर रात जयपुर पहुंची यूनेस्को की टीम ने सुबह से ही अपना दौरा शुरू कर दिया था और दौरे की शुरुआत उन्होंने करी थी आमेर महल से। आमेर महल पहुंचने पर यूनेस्को टीम का राजस्थानी अंदाज में स्वागत भी किया गया था। साथ ही राजस्थानी नृत्य, कच्ची घोड़ी और कालबेलिया नृत्य के साथ ही मनोरंजन भी किया गया था। यूनेस्को दल ने आमेर में महल के दीवाने आम, दीवाने खास, शीश महल, मानसिंह महल और महल की भूलभुलैया का भी भ्रमण किया था। महल के भ्रमण के दौरान यूनेस्को महानिदेशक आंद्रे एजोल ने बताया कि आमेर महल अद्भुत है और महल की बनावट और कलाकृतियां साथ ही शीश महल लाजवाब है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी इस उपलब्धि के लिए अपने ट्वीट में प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा है कि प्रसन्नता और गौरवपूर्ण जयपुर को मिला यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज सर्टिफिकेट। मैं पिंक सिटी और राज्य के लोगों को सम्मान समर्पित करता हूं। जयपुर दुनिया के सबसे सुनियोजित और खूबसूरत शहरों में से एक है। आइए हम राज, राजधानी शहर की विरासत को संरक्षित करें। आपको बता दें कि 6 जुलाई 2019 को जयपुर ने यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सूची में जगह बनाई थी, पर यूनेस्को के नियमों के अनुसार गुलाबी शहर को अपनी इस सूची में जगह बनाए रखने के लिए खासी मशक्कत करनी पड़ेगी। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां पर सब्सक्राइब करें और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो वहां फॉलो करें।